बोलिए स्री हनमान जी पंडोखर सरकार कीजें, स्री हातिवान महराज कीजें, स्री शमादी वाले बाबा कीजें, स्री हिंगोटा वाले महराज कीजें, बोलिए पुष्पा वतिगंगा मैया कीजें, गव माता कीजें, बोलिए पंडोखर धाम कीजें, बोलिए स्री हनमान जी महराज कीजें, देखिए, आज जो कुष्षन, जो प्रशन मेरे से किया गया है, कि प्रम्पुझपास सद्गुर्द भगवान स्री हातिवान महराज के विशाय में संचिप्त जानकारी जन मानस में दी जावे, जिससे की भक्तों को ये ग्यात हो, कि प्रम्पुझपास सद्गुर्द भगवान स्री हातिवान महराज काउन है, स्री शमादी वाले बाबा काउन है, स्री परितराज महराज काउन है, और स्री हिंगोटा वाले महराज काउन है, सबी वक्तों की जिग्यासा शंपूर्ड भारत वर्ष में और देश विदेश में बैठे वक्तों को प्रम पुझबार सद्गुर्द वगवान स्री आतिवान महाराज के जानने के विशय में भक्त जिग्यासू है मैं पंडोकर धाम की पीट की ओर से पंडोकर धाम पीटादीसर होने के नाते जो हमसे आज कुश्चन किया गया है उस कुश्चन पर मैं आपको बताना चाहता हूँ सबसे पहले पंडोकर धाम, पंडोकर धाम पिटादिसर, पंडित गुरुसरन सर्मा बिप्र ब्राहमण कुल में हमारा जनम हुआ है, पंडित श्री असुक कुमार सर्माजी के जेश्ट पुत्र के रूप में आप सब लोग मुझे जानते हैं, हमारा जनम 15.04.1983 बरहा ग्राम में मेरा जनम हुआ है, बरहा ग्राम जिला भिंड के अंतरगत आने वाली तसील लहार है, और लहार तसील के अंदर आने वाली ग्राम पंचात बरहा है, जिस बरहा में प्रम पुछबा सद्गुर्द वागान स्री हातिवान महराज, स्री प्रेतराज महराज, स्री शमादी वाले बाबा, स्री हिंगोटा वाले महराज, और पुर्व्यों की तप भूमी बरहा है, जहां से मुझे ये लाइट प्राप्त हुए है, वही बरहा है, जो आप चालिसा में पंडुकर सकार चालिसा में बरहा ग्राम का जिक्र सुनते हैं, बरहा ग्राम एक सुन्द्रा एक रामा, हाती वान एक देव को धामा, प्रमपुजबास सद्गुर्दे भगवान, स्री हाती वान वाले महराज, कि महमा के विशय में, शंपूर्ण ब्रमाइंड में ये पंडुकर धाम की आबाद जा चुकी है, सोशल मीडिया के मादधम से, प्रेंट एलक्टिक मीडिया के मादधम से, और पूरे दुनिया में जहां भी पंडुकर धाम को सर्च किया जाता है, गूगल के मादधम से, ततकाल वहां पर गूगल माइंड और एक फंक्शन खुलकर, पंडुकर धाम का मैफ और बरहा का मैफ खुल जाता है, और वहां की महमा जागरत होती है, जिस महमा के विशह में, जो कहा जाएं, ये मास की जीव को बोलते बोलते ठक जाएगी, लेकिंग बरहा गराम की महमा का पूर्टा बखान नहीं हो पाएगा, हम तो भागिसाली हैं कि इस जीव के मादम से मेरे द्वारा बरहा का इथ्यास को भक्तों के आगरह पर भक्तों ने जो निविदन किया कि बरहा में प्रमपुछपा सद्गुर्द भगवान आतिवान मराज का कैसे प्रादूबा हुआ, देखिए, इस संसार में भगवान स्री राम, स्री कृष्णो और भगवान विश्णू के अनेका अनेक अपतारों में मानाव लीला, अनन लीलाओं के मादम से इसुरिभी इस्मृतलोग पर आए, एसे ही प्रम्पुझपा सद्गुर्द भगवान स्री हातिवान महराज बरहा की भूमी पर एक राजा बनकर, एक बादसाय की रूप में और उनके पाँच भाई, पाँचो भाईयों ने अलग-अलग धरम नभा कर बताया, कि संसार में कोई अलग नहीं है, कोई जाती वाद नहीं है, बस करम प्रधानता है, प्रम पुझपा सद्गुर्द भगवान स्री हातिवान महराज, प्रम हंस, हनमान जी के अनन्न भक्त, और मुस्लिम संप्रदाय में रहकर, उनने अपनी वाद बताई, कि नहीं, स्री हनमान जी महराज को जपो, उनका इश्मन करो, सफलता प्राप्त होगी, और परमात्मा को ही भजने से लाप्राप्त होता है, परम पुझपा सद्गुर्द भगवान स्री हातिवान महराज, एक राजा वास्साय थे, और उन्होंने बड़ी लंबे समय से, अनेक अनेक राजाओं से महा युद्ध किया, जो उनके सामने, कोई सामने खड़े होने को बराबरी में तयार नहीं था, उनके नाम सुनते ही मित्रता हो जाती थी, संदी हो जाती थी, और उनके छोटे भाई, श्री परीत राज महराज, जो हनमान जी के सिवक हैं, जो ब्रह्म परीत कहते हैं, वो ब्रहमन हैं, उनके छोटे भाई, शत्री का धर्म नवाया, और पांचों भायों ने अलग अलग धरम नुभाकर संसार में यही प्रणा दी कि संस्कार्दु जुच्ते वेद पाड़ी प्रहा ब्रह्म जानेती ब्रामणा करम से पहचानो जोगी प्रमपुजपास सद्गुर्द वैकबान ब्रामण है जैसे कि मैं आपको बता दूँ धा जाते हैं राजिस्थान लेकिन गोगामडी वाले जहर पीर खान है लेकिन खान नहीं है उन्होंने छत्री हैं लेकिन उन्हें एक मुश्लिम संपरदाय का प्रचाप्रशार में उनको उस नाम से उपादी प्राप्त होई इसी प्रकार से हमारे विद्वान लोग कहते हैं ज शादू संतों की महाप्रसों की जाती नहीं होती राजाओं की जाती नहीं होती है उनके किर्म के आधार पर उनका सम्मान बढ़ता है उनके किये हुए मेहनत से उनके किये पुरसार से उनका नाम बढ़ता है राजाओं की कभी जाती नहीं होती राजा विश्णू सुरूप कौन कहता है दुनिया में कि पलाने हैं पलाने ढिमके हैं परंपुझपास्त्गुर्द व्गवान श्री आतीवान महराज जिनके लिए आला में लिखा गया है राजा पिरू मरे बरागी खान आला का इस्या जानते हो कब का हैं प्रतिवी राज चोहन के टाइम का है कुछ लोग कहते हैं सत्रु जी धतिया के राजा से यूद रुआ कुछ लोग कहते हैं महावारत में उनका योगदान रहा है कुछ लोग कहते हैं कि स्री कारफदो महाराज बुंदेलखंड ब्याना ज्धाज राजिस्थान में शूद नाराण की जोतपत्ती है भगवान संकर की दो कला से अप्तरत हुए हैं फूल अप्तार कारफदो महाराज उनके जेश्ट मित्र बड़े पगिया पल्टी हुई प्र जो देपताओं की प्रमपरा है कलीकाल में जो देपतुल पृत्तुल शिदतुल अधी भहरा वादी नार सिंग गौणड परीत मेवात्यों नार सिंग बुदेला अधी ये सब मानाव हैं ये लेकिन देव अफ्तरत कलीकाल में देपताओं की रूप में प्रकट हो गए और यह लोगों के आरहद इस्ट और उनके कृपापात्र गुरू के रूप में और महापुरसों के रूप में उनकी पूजा होती है तो प्रम्पुच्पा सद्गुर्देवान स्री आतिवन माराज बाधसाय राजा थे जिन्होंने दतिया के राजा सक्त्रुजीत का बद किया थ थे वहाँ अनेक राजाओं की जब तोली रुकती है पड़ा होता है रसकर उतर जाता है तो उन रसकर में महाराज जी अपने पलरी से महावत की पलरी में चले गए थे वहां महावत के राजा सत्रुजीत ने सोचा दतिया वाले ने जो की औरच्छा नरेस के आधिन दतिया थी उस दौरान क्योंकि दतिया में कोई राजा नहीं था दतिया के राजा तत्काली उनके पास जो पावर था जो उनके पास गड़ी थी तो उस गड़ी को रखाने वाला कोई था नहीं तो महारा सत्रुजीत को औरच्छा से बलाकर दतिया उनके आधिन कर दी कि आपको रा किया और सत्रू जीतने जैसे ही राजा पिरू बात्साय का प्रम्पुछबस्ट स्रद्गुर्दवान स्री अतिरुन महराज का उनके छोटे भाई परित राज महराज का उस दों जिसा पांचों भाईों के अलाग नाम हुआ करते थे इन नाम लेवने के लिए मेरी अखाद न प्रमपुछबस्ट स्री आतिवान वाराज के वारे में कोई भी गुणगान नहीं कर सकता जितना भी करेगा अपने आपको सभाग समझे उतने इमें अपने आपको उध्धार हो जाता है यही आप लोगों से कहेंगे के सरी आतिवान महराज एक राजा थे और दतिया वाले राजा ने राजा स्तरुजित ने वापर उन पर प्रियार करने का प्रयास किया उनने सोचा कौन राजा इस समय तो सब लोग सो रहे हैं संदी के यह कामनी शरोज चंबल के आसपास के थ्यास की भुख है पीएजडी थीसिस में कामनी शरोज जी के भुख में उल्लिकत है और भी हमारे श्रीवास्तफ जी श्रुड़ा वाले हुए हैं इस समय प्रमधाम को चले गए हैं लेकि इस समय हमारी माता जी हमारी बेहन उदेवी ज उस राजा के ही अनकुल लिखा जाता उसके खिलाब नहीं लिखा जाता प्रसंद्धा उसी की लिखी जाती है तो का गया कि समय भेद हैं लेकिन सत्रुजीत का बद हुआ नाकी प्रमपुछबा सद्गुर्दवासरी हातिवान महाराज का उनका बद करने वाला तो इसमें उनकी क्या तागत थी लेकिन लिखा गया है यही लिखा गया कि सत्रुजीत का बद हुआ और जिते हातिवान जी महाड़ प्रुबासरी का बद हुआ दौनों लोग विगर राजा की फौज काली हो गहीं क्योंकि विगर राजा की यूद्ध नहीं होता विगर दूले के बर पीट दीट भागा और शोदा नहीं पाया और श्राया, शिर्व सत्रूजीद को बान लग गञा लगया अर्शत्रूथ के प्राण निकले गए लेकर मなる समझदार था कि ह memorial अधिन शृड़ा भी गढ़ी ती शबुड़ सनंद्र कोमार कि द्सटोत शनका कह division2 वेदे kids जहां असनक संदन संदकुमार जी ने तपश्चा की वहीं पर गड़ी है दतिया की उपगड़ी और दतिया में उपगड़ी के जो राजा हुआ करते थे उस दरह उनकी मृत्व हो चुकी थी उनकी तीन पत्निया हुआ करती थी जिसमें लछ्षमी बाई यहीं लच्षमी बाई नहीं जासिवाई लच्षमाई को जोड़बा एक लच्षमी बाई औरordin दतिया में लच्षमी बाई आदी लकवादादा उनपर नियत खराब करते रहे थे उस दोरान उनको भी छुटकारादिलबा दिया और वहाँ पर दतिय जाकि रियासत की जमीने वहां के रामतुला फुगने वाले व्यक्ति को लगी रही वहां के आने लोगों को लगी रही और सुबय होने पर पता लगा कि दोनों तरफ से राजा प्रमधाम चले गए जो कि ऐसा नहीं था और आतीवान महराज पिलुबासाईगी विजय हुई र एक कोने अलग अलग तरीके से छापा कामनी सरोज की बुक में आप एड़ी बुक ठीसेजम पढ़ सकते हैं यह सा सुना पढ़ा जन सुनूती है वही मैंने आपको बताई तो हातीवान महराज के साथ में हनमान नाम के एक बानर 24 गंटे रहा करते थे तो वह हनमान जी के पर मुझबा सद्गुर्द बफान सरी अतिवान महराज के हाती के मस्टक पर बानर शुरूप में हनमान नाम के बानर उनके मस्टक पर नहीं पर अबे भी जब …बंस जी की और उसके बाद प्रसुन सुनते हैं और वही आतीमान महराज ने अपने हाती से हाती के पैर के मादम से एक चोट दी जमीन पर जमीन का भाव खुला और वहाए हाती सहत उसी में समा गए जब से वही इस्थान को बरहा धाम कहते हैं वहीं पर हातीमान महराज बराजमान ह उन्हीं के प्रश्यत्र से प्रम्पुजबा समाधी वाले महराज का अगनी से प्रकट हुए हैं एक आवा हुआ करता था इंटा खपरें आदी जो पका जाते थे गाउं में उस अगनी से उनका प्रादुबा हुआ जिनको समाधी वाले भाज कहते हैं प्रमंस कहते हैं जिन्होंने प्रमंस कती पाई और उसके बाद शंप्रदाई चलाया और उसके बहुत अच्छे शंतम उनकी गिंती रही एक जगए पर अनेक जगए पर एक साथ प्रकट हो जाना एक साथ अनेक जगए पर भोजन पाना बेविन्न जगए पर जाकर के कीड़तनों में भजनों में प्रिविस कर जाना तो समाधी वाले महराज का प्रादुबाओं हातिवान महराज के जैस्त मंदर के सामने से आवा वास्तव परवार। सक्सेना परवार के माध्धम से श्रीवास्तव जी के परवार से उनको बालक शुरू में ले जाना, उसके बाद उनको मंदर पर गड़ीप नामका स्थन बनाना, वहां पूजा-पाठ में उनकी विवस्था करना और दीरे दीरे उनकी लंबी आय उपाई और आई उने कि उने कहा कि यदि मुझे समाधी चाहिए और जीवन्त समाधी चाहिए तो समाधी वाले महराज ने जीवन्त समाधी लगाई और जीवन्त समाधी लगाने के बाद कहा कि मुझे बारा साल बाद जमीन से निकालेंगे आज से बारा साल बाद तो हम बारा साल के कुमर और बालक के रूप में प्राप्त होंगे फिर मेरी इतनी ही आई होगी फिर समाधी लगाई जाएगी तो पालिटी पालिट दुनिया में इसी के आभाओ के चलते योग बदला समय बदला लोगों को भैव्यत्त हुआ कि ना मालूम बारा वर्स की काता आप खोलेंगे तो ऐसा नहीं कहीं कोई बलास्त हो जाए रिशी मुनियों संतों की बाणी है बारा वर्स का आदेश था अब लगवक्त सो सबासो वर्स हो चुकी है जब से लेके अभी तक किसी ने निकाला नहीं है तो ऐसे समाधी वाले महराज ने निरंकारी संत हैं उन्होंने बड़िया अपना बड़ा संपरदा चलाया और हनमान जी की स्थापना कराई हनमान जी का मंदिर आज भी हनमान गड़ी के नाम से बरहमें है अनपूरा महिया बगल में हमारे महराजी के प्रमशिष्षों में से जो संतगण हैं जो उनके शिसगण हैं उनके द्वारा महान अनपूरा गिस्तापना कराई गई वहीं हनमान जी महराज के मंदिर बनाए गए और उन्होंने समाधी वाले का पहला चमतकार था कि एक- emphasize एक-ड़, एक-ड़ रर्इन gegen एक-ड़े थामेसे और एक-डह मंगए रहे, फूरा विट्रा एक-डिटा का लिए और उसके बाद उसमें एक-ड़ और एक-ड़, कीटो निकले और उ를 फेरा मंड़ी किन बनवा लिया, जब उसे ताने दियागा है कि तुमने मेरा भीटाकान निकले और उन्हें पूरा आज भी मंदिर उनी के जमाने का है उनी के गढ़ी है उसी जमाने के आज भी वहां गुफाएं बनी है और वो एक लाख एटा की आसपास का बिठा को उनने मंगाते रहे मंगाते रहे और पूरा बिठा खाली कर लिया आदे से जादा के उपर जादा कर लिया और जब वो बिठा दिखा गया तो तहीं किता निकला नाकाबंदी का जमाना था सक्कर ले जा रहे थे नाकरवंदी पर पकल लिया गया कि बहुए एकाले जा रहे हो बोले साब जामें तो नमक है मुह से के दिया बाबा आप गलती होगे नमक क्या दिया आप खोले तो जब खोला गया तो उसमें पूरे दोनों की दोनों बोरा जितने थे सब नमक हो गए एक बार क्या शक्रता ही कितना माने में आप दिस तौले नहीं धिए फिरीयं नहीं निकिला उनने लेकित गड़ी पर किया चमत्कार भूगया चमत्कार चलता गया चलता गया वहन teakka이다 ग्रतीstory क्वद्धिनrika कि एक चार चार जगे निमंत्रन जारे बोजन कर रहें दो दो जगह हो रहे हैं बोलाने वाले आया पूजान बेठें और नब देखा गया चलो तो पता पर माहराजी दो गंटे पहले से यहां पर भजन helpful उनका आज भी नियम है कि जिला जालून का जिला जहांसी का गाउं है आज भी वहां जाके देख सकते हैं सांकिन सांकिन में आज भी समाधियल माराज का स्थान है उनने बर्दान लिया था कि महाराज जब जीविंत थे महाराज कहीं भी रहो एक टैम का भोजन मेरे यहां करना प्रतिधी तो एक टाइम भजन करने के लिए सांकन प्रकष्ट होते लिए प्रती दिन जो सांखन संदर के पास में है очер ए सल एकर संदर मेरा कहने 55 laugh में आपको संचित जानकारी दी और देवताओं की कौन इत्यास बता सकता है कहां से जनमे कहां को गए संत तो जल की तरह है भैता पानी है जाँ थम जाए तन जाए और मन में आ गया तो चल दिये ऐसे संतों का तो सरण में जाना चाहिए अथना करना चाहिए नाम के वो मुश् आगी वो जाती से मुसल्वान नहीं है किर्पया यह दुमाख से अटा दें आतिवान महराज हनमान जी के वक्ते हैं उनके मंदिर में ना तो अंडा लगता है ना मुर्गा लगता है ना किसी प्रकार की अन पूजा पालागी होती है वहां रामायन होती है भागवत होती है है और जब भी किसी के मनों कामना पूरी होते हैं तो कन्या होती भागवत होती है इस प्रकार के वहां कर पूजा पालागी होती है आप दारणा अपने अपनी अलग है परमपूछपास सद्गुर्भाण मेरे इस्टे मेरे गुरू है जिनके कारपुर दुनिया में सब की जै, श्री स्रमाधी वाले बाबा की जै, बुल्यस्त्री परितराज महराज की जै, बुल्यस्त्री हिंगुटा वाले महराज की जै